हेलो दोस्तों, आपका अपने चैनल TELECOM GURU में स्वागत है। मैं SANJEEV VARSHNEY आज आपको ये वायरलेस लॉक स्विच ये प्रोडक्ट को लेके आया हूँ, जिसमें कि जो जिससे कि आप कोई भी लॉक कंट्रोल कर सकते हैं रिमोटली, ऑन रिमोट बेसिस पे आप कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें मैनुअल आप स्विच भी लगा सकते हैं और चाहें तो आप इसको रिमोटली बिल्कुल टोटली विदाउट वायर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये वर्क करता है हंड्रेड से टू हंड्रेड मीटर्स तक आइडियली। एंड इसमें जो है ये नॉर्मल जो जैसे आप अगर स्विच वगैरह लगाते हैं तो उससे ये आ, मतलब काफ़ी सेफ़ है, क्योंकि जब भी हम नॉर्मल स्विच लगाते हैं तो उससे कि लॉक की जो कॉइल्स वगैरह होती हैं वो कॉइल्स अगर हम ज़्यादा देर तक प्रेस कर देते हैं तो लॉक की कॉइल्स जल जाती हैं। बट इसके अंदर ये ऐसा नहीं होता है कि जब आप जिस समय आप इसको REMOTE KIT को यूज़ करते हैं, रिमोट को यूज़ करते हैं, तो उस समय आपकी लॉक कॉइल जलने का कोई खतरा नहीं होता। प्लस ये हंड्रेड परसेंट सेफ़ है, that means कि इसके रिमोट को कॉपी नहीं कर सकते कि भी ये रिमोट जो है इसका आपको फ्रीक्वेंसी, हर रिमोट की फ्रीक्वेंसी डिफरेंट होती है, तो that means कि आपको किसी दूसरे से कोई ख़तरा नहीं है इसके अंदर, इसलिए डुप्लीकेसी का कोई इसमें चांस नहीं होता। और इसको जो है आप फर्स्ट फ्लोर से लेके फोर्थ फ्लोर तक इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। अब इसके बाद हम आपको जो है ना इसका यूज़ करके एक बार लॉक के साथ कनेक्ट करके दिखाएंगे कि कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने एक सेटअप लगाया हुआ है जिसके अंदर कि हमने ये REMOTE KIT को यूज़ किया है, जो कि आपकी फोर्थ फ्लोर तक भी काम करती है, मतलब hundred to two hundred metres ideally इसकी डिस्टेंस है। और ये रिमोट्स हैं जो कि दो रिमोट्स इसके साथ आते हैं। ये रिमोट्स जो है आपके इसके REMOTE KIT के साथ आते हैं। और ये हमने REMOTE KIT के अंदर एक प्रोविज़न रखा है एग्जिट स्विच का, कि अगर आप लोग चाहते हैं कि भाई एग्जिट स्विच भी कनेक्ट करना, कि मतलब मैनुअली एक स्विच कनेक्टेड रहे, तो उसके लिए भी हमने एक ऑप्शन रखा हुआ है इसके अंदर। और साथ में जो है ये हमने अभी एक लॉक कनेक्ट किया हुआ है ALBA कंपनी का, और ये मॉडल है E L two zero two zero. और साथ में हमने एक बज़र कनेक्ट किया है। ये बज़र जो है ये हमारी जो REMOTE KIT है उसके साथ आता है। REMOTE KIT के साथ एक हमारी किट होती है, दो हमारे रिमोट होते हैं और एक हमारा बज़र होता है। और ये जो हमारी REMOTE KIT है ये नॉर्मली हम लोग जो है इसको ELECTRONIC LOCK के लिए देते हैं, लेकिन अगर आपको ई एम लॉक के लिए भी चाहिए होता है तो हमारे पास ई एम लॉक के लिए भी ये REMOTE KIT अवेलेबल है। और इसमें आपको दो रिमोट्स की जगह अगर आपको फोर रिमोट्स या फाइव रिमोट्स, जितने भी रिमोट्स चाहिए होते हैं तो वो हम आपको प्रोवाइड करा सकते हैं। अब इसमें देखिए, पहले तो मैं आपको फिजिकली कनेक्शन बताता हूँ कि इसके अंदर कैसे इसके कनेक्शन किए जाते हैं। ये REMOTE KIT है, यहाँ पर ये this is a input for AC supply, तो ये दो सौ बीस वोल्ट एसी सप्लाई है जिसको हमने कनेक्ट किया हुआ है, डायरेक्ट पावर से कनेक्ट किया हुआ है। और इसमें ये हमारे जो ये एक इंडिकेटर है जो कि लाइट बेसिकली लॉक सप्लाई रन कर रही है नहीं कर रही है उसके लिए इंडिकेट करता है। और यहाँ पर जो दो बटन हैं ये स्विच के लिए हैं। अगर आप इनसाइड कोई भी स्विच लगाना चाहते हैं, ये देखिए इसमें आप ये हमने एक एग्जिट स्विच लिया है जिसको कि हमने कनेक्ट किया है और इसमें यहाँ पर एनओ और कॉमन को हमने यूज़ किया है, यानी नॉर्मली ओपन। जैसे ही हम बटन प्रेस करते हैं तो ये स्विच ऑन हो जाता है और आपका जो ये लॉक की ये दो वायर्स हमारी लॉक की कनेक्टेड हैं, ये हमारे लॉक से कनेक्टेड हैं और सीधी दो वायर जो है ये ब्लू एंड रेड ये हमने लॉक से कनेक्ट कर दिया है, लॉक की दोनों वायर से। और साथ में हमने लॉक में पैरेलल में ये बज़र लगाया है, जिससे कि हमें ये पता लग जाता है कि कई बार कि जब हम लॉक ओपन करते हैं तो उसमें साउंड आती है या नहीं आती, तो साउंड आने से हमें पता लग जाता है कि लॉक ओपन हो गया है। तो ये फिजिकल कनेक्शन है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने एक डिप स्विच यहाँ पर बटन दिया हुआ है, प्रेस टू बटन। तो ये बटन जो है बेसिकली रिमोट्स को प्रोग्राम करने के लिए होता है। या अगर आप ये रिमोट्स मान लीजिए कभी आपका रिमोट कोई मिसप्लेस हो जाता है या ख़राब हो जाता है तो उस केस में आप उसको रिमोट को मतलब एडिशनली आप रिमोट को ऐड कर सकते हैं। अब इसको हम ऑन करके देखते हैं और ये हमने देखिए किट को ऑन कर दिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर इंडिकेशन इसका रेड आ रहा है। अब इसमें जैसे ही हम इसको बटन, अगर हम एग्जिट बटन को यूज़ करना चाहें तो हम एग्जिट बटन को यूज़ कर सकते हैं। ये हमने देखिए एग्जिट बटन को, ये देखिए लॉक ओपन हो गया और साउंड जो है बज़र से जनरेट हो गई। और चाहें तो हम रिमोट से यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए हम अगर रिमोट को यूज़ करते हैं तो ये रिमोट को भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम चाहे रिमोट से ऑपरेट करना चाहें, इसके मल्टीपल फंक्शंस हैं। इसमें रिमोट किट्स आपके पास अगर डबल लॉक है तो दो लॉकों को भी कंट्रोल हम कर सकते हैं इससे, और सिंगल लॉक को भी हम कर सकते हैं, और हम इसको ई एम लॉक जो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लॉक, उसको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आपको पहले हमें बताना होता है कि भाई आपको ये लॉक ई एम लॉक के लिए चाहिए या फिर आपको ELECTRIC LOCK यानी ELECTRONIC LOCK के लिए चाहिए। तो ये इस तरीके से हम जो है इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस द बेल आइकन. और अगर आप इसको आ, हमारे इसमें से किसी भी आइटम को, चाहे ALBA के लॉक है या फिर आप जो है WIRELESS LOCK स्विच किट है, इसको आप अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो हमने आपको जो है अपना लिंक जो है इसका परचेज़ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। Thank you.